हुआ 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 है हुआ है हुआ है कि एटोमिक रेडियस तिन प्रकार के होते हैं जिसमें से पहला है कोवालेंट रेडियस नहीं है तो स्यू ओवी एल इंट कोवालेंट रेडियस हम किसको बोलेंगे जब दो एटम कोवालेंट रेडियस जब दो एटम एक कॉवालेंट कौन बनाएगा नहीं यहां पे दो एटम हो यह तो हो मोजाइगा सब्सक्राइब और दो एटम लेट मनिए कि पहला यह होमो निक्लियर का एक्जाम्पल है जिसमें से सियल सियल हम ले रहे हैं अब है ट्रो निक्लियर है जिसमें क्या होगा यहां यह दोनों का टिस्टांस ठीक है यहां से यहां तक का डिस्टांस हो गया आपका इसके बाद ये जो है न इसका हाप, इसका भी हाप, हम इतने को बोलेंगे क्या, kovalent radius ठीक है? इसका भी center से लेकर यहां तक का distance और यहां तक का distance इसको हम बोलेंगे क्या? कोvalent radius ठीक है? तो कोvalent radius कैसे different कर सकते हैं, the covalent radius, it is, it is, one half distance of an atom, it is the half distance of an atom having bonded, p,o,n,d, it is bonded with covalent bond, ठीक है, यह covalent bond है, उसका half distance, वग नहीं, covalent radius, यह पुरा होगा, covalent bond बना है, ठीक है, और उसका half, it is the one half distance of an atoms having bonded with a covalent bond, ठीक है, अब इसका पहला किस जो होता है, वो, होमो निकलियर के लिए कौन सा फर्मूला यूज करेंगे हम, हम निकलियर, diatomic molecules, यहाँ पर हम एक्जामपल जैसे, इसमें क्या हो जाएगा, आपका, इसका फर्मूला, rc is equal to, इसको भी a, इसको भी a मान लेते है, तो diameters of a, da, da, इसका रेडियस, प्रच इसका रेडियस बाइ, टू हो जाएगा, ठीक है, इसको ऐसे नहीं, यह होता है, b a और a, यह जो distance है न, यहाँ से लेकर यहाँ का, उसको हम लेट माने है, da, माइनस a, ठीक है, आप इसको जून भी, जे भी, कोई भी लेट मान सकते है, आप नहीं, तो इसको हम यहाँ पे, is equal to, यह हम capital d मान लेंगे, small d मान लेंगे, तो यहाँ पे हम d y, तो भी लिख सकते हैं, वो कोई बढ़ बात नहीं है, आपका distance दिया होगा, कि इसके, इसके center के बिच के इतना radius है, यह उसका equivalent radius पाता लगा, तो आप क्या करेंगे, d a minus a by 2, तो इसका distance यहाँ जो लेट माने होंगे, वो हे distance हो यह लाप, आपका में खपके,